Manish
Good morning sir.
Good morning, सब ठीक है?
हाँ सर, पढ़िए सर।
बुक वुक आ गया? ये बुक कभी पी डी एफ ही पढ़ रहा है डाउनलोड करके?
नहीं सर, पी डी एफ ही है, बुक नहीं लाई।
बुक ले लेना जितना जल्दी हो सके ना।
हाँ सर, देखता हूँ मंगानी है।
अब नौकरी लेना है तो एक बार इन्वेस्टमेंट तो करना पड़ेगा।
जी जी सर।
लगेगा हज़ार बारह सौ रुपये लगेगा, चारों बुक ले लेना एक बार पूरा, एक बार ले लोगे फिर वो जब तक नौकरी ना हो उसी को रगड़ते रहो, बनाते रहो उसी को, ठीक है। ठीक है, हम डिस्कस करेंगे अब इसी मीटिंग में करेंगे, ठीक है। और लिंक्स तो ग्रुप में भी डाला हुआ है और वीडियो के नीचे नीचे भी रहता है। तो अभी डिस्कस करें कौन सा बुक रहेगा, क्योंकि हम लोग ना सब एक जैसे बुक लेंगे तो क्या होगा कि मेरे पास भी सेम बुक रहेगा और दूसरे के पास भी रहेगा। अगर किसी को कोई दिक्कत होगा फिर हमें भी देख के बता सकता हूँ ना यहाँ पे। तो सेम बुक लेंगे, जो लेंगे सब लोग एक जैसे बुक लेंगे, ठीक है। साल डेढ़ साल अगर तैयारी बढ़िया से हो गया ना तो हम लोग हवलदार का ही तैयारी करके थोड़ी रुक जाना है। हम एग्जाम देने के बाद तुरंत सी जी एल में लग जाएंगे, ठीक है। हम लोग तो हम लोग रुकेंगे नहीं यहाँ से, हम लोग एग्जाम खत्म बढ़िया से देंगे पूरा। उसके बाद में C H S L भी आने वाला है लोगों का। तो एस एस सी का यही फायदा है ना कि तुम बुक सारा वही पढ़ रहा सेम, भले प्रैक्टिस सेट जब एग्जाम कोई आने वाला है ना तो प्रैक्टिस सेट हम लोग चूज कर लेंगे उसके बनाने के लिए, लेकिन जो बेसिक बुक है ना, इंग्लिश का हो, मैथ का हो और रीजनिंग या जी एस, सब पढ़ेंगे वो सब से एस एस सी सी जी एल में भी काम आता है, S S C C H S L में, एफ सी आई की वैकेंसी आएगी तो सब में सेम रहेगा वो बुक, ऐसा नहीं अलग अलग बुक खरीदना पड़ेगा उसके लिए। एस एस सी में सारा बुक एक ही रहेगा सेम। प्रैक्टिस सेट सिर्फ हम लोग चेंज करते रहेंगे। ऑनलाइन कोर्स कोई ज़रूरत है नहीं। देखो अभी आ, जो बुक रहेगा ना मैथ का या कुछ हम लोग खरीद रहे हैं तो उसमें ऑलरेडी सॉल्यूशन दिया रहता है, किस तरह से बनाना है वो सारा दिया रहता है। और मैं बताता कोर्स, मैंने मैथ का कोर्स लिया या कुछ इंग्लिश का ना, हम लोग एक दो महीना बाद जाना बंद कर दिए क्योंकि वहाँ जाकर टाइम कंज्यूम बहुत होता था और सीखता कितना था, आधा घंटा दो चार दस मैथ एक, एक सब्जेक्ट में एक मतलब दिन में दस बारह मैथ बनाता था, वो सिखाता था। और वही सब तो खुद भी, भी देख के बना लेंगे, वो तो खुद किताब उठाता था, हाँ ये क्वेश्चन पढ़ के सुनाया फिर उसका सॉल्यूशन बता दिया, तो उतना तो खुद हम पढ़ लेंगे ना। और अभी सब तो आठ सौ में दे रहे हो कोर्स। अभी जो मान लो तुम फ्रेश स्टार्ट किया कि एग्जाम तीन महीना बाद है एम टी एस का, जो बढ़िया से देना चाहते हैं वो अभी कोर्स लेके वो कर, कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो इससे अच्छा खुद अगर पढ़े ना अभी से तो वो कम से कम जो कोर्स है ना वो खुद तीन बार बना लोगे, तीन बार कम से कम हो जाएगा रिवाइज। अठारह बीस चैप्टर है ना मैथ का, अठारह अठारह चैप्टर ही मान के चलते हैं। अभी हमारे पास तीन महीना टाइम है, नब्बे दिन है, तो नब्बे दिन में कम से कम हम लोग एक महीना में अठारह चैप्टर बनाएंगे। हम लोग ने पीछे वीडियो में हम लोग एक एनालिसिस किए थे जो फाइनल सिलेक्शन कितना नंबर पर हुआ था, तो वो उसमें देखना कि eighty two, eighty three, eighty seven से लेके नाइन्टी तक जा रहा था, जो हर स्टेट में इतना एट्टी से लेके नाइन्टी तक वेरिएशन था सिलेक्शन का। तो अब हमें कि पहले तो पहले तो हम लोग को लग रहा था कि सेवेंटी सेवेंटी फाइव पे हो जाएगा सिलेक्शन, लेकिन अब हम पिछले साल के लेके चलेंगे ना कि सिलेक्शन हो रहा है एट्टी से नाइन्टी पे हो रहा है, तो उस बेस पे हम लोग अपना अब जो बनाएंगे रूटीन टारगेट की कितना नंबर किस सब्जेक्ट में लाना है। तो रीजनिंग में हम लोग रखा है कि अब इसमें कोई कुछ मिक्स नहीं करना है, पच्चीस में पच्चीस लाना ही लाना है रीजनिंग में, ठीक है। और मैथ में तेईस, इंग्लिश में तेईस और जी एस में अठारह भी लाएंगे तो ये हमारा सत्तासी बन रहा है टोटल, पाँच तीन आठ तीन ग्यारह, नवासी बन रहा है, ठीक है। तो अगर मान लो कि इसमें मैथ इंग्लिश में एक दो नंबर ज़्यादा हो गया या कम हो गया तो हम अदर से जी एस उ एस से रिकवरी कर सकते हैं। तो हमारा नवासी लाने का टारगेट है, नवासी से नब्बे इस तरह से लाएंगे हम लोग। तो इसके लिए तैयारी हमें करने के लिए पता है क्या है कि अगर पहले अगर मेरी मैं तैयारी करता ना एम टी एस का, अभी जैसा मैं एस एस सी सी जी एल में तैयारी किया था तो कम से कम मैंने बारह घंटा का शेड्यूल बनाता, बारह घंटा में पढ़ता। लेकिन मैं यहाँ पे सब अलग अलग तरीके से तुम लोग हो तो तुम लोग बताओ कितना टाइम किसके पास दिन में पढ़ने का है। विकास कितना टाइम है तुम्हारे पास पढ़ने का? डिस्टर्ब फिर भी तो आठ घंटा बढ़िया से पढ़ लोगे ना, छः सात घंटे में। तो फिर देख लो किस तरह से इंग्लिश दो घंटे चलो लगा लो, दो घंटे मैथ है, एक तीन घंटे सेट प्रैक्टिस, तो तुम इस तरह से तैयारी कर सकते हो। जी एस के लिए अलग से एक घंटा रख लेना, दो घंटा तो वो भी हो जाएगा, एक घंटा तुमको कम से कम वर्ड पावर वर्ड मीनिंग पढ़ना पड़ेगा, और एक घंटा ग्रामर्स, ग्रामर्स तो डेली पढ़ना एक से एक चैप्टर एक सब्जेक्ट, ठीक है। जैसे एडजेक्टिव है, क्वेश्चंस आते हैं ना एडजेक्टिव से, आर्टिकल से, वर्ब से, टेंस से आते हैं, तो उस उसकी ना एक एक पढ़ना ही पढ़ना डेली है। और अगर किसी दिन मतलब ग्रामर ज़्यादा पढ़ लिए, सब्जेक्ट वाला सारे रूल याद हो गया ना, तो एक घंटा में उस प्रैक्टिस सेट इंग्लिश की अलग से प्रैक्टिस सेट में लगा लो करो। तो एम टी एस के एग्जाम तैयारी करोगे कि नहीं करोगे? तो एग्जाम दोगे मतलब फॉर्म भर दिया होगा ना, फॉर्म भर दिया तो फॉर्म भर दिया ना। देखो अब दो नाव पे चढ़ोगे ना तो फिर सवारी किसी की नहीं होगी, बीच में फंस जाओगे। तो तुमको कितना छब्बीस जून को है, तो तुमको किसमें अच्छी तैयारी, स्टेट के एग्जाम तो दे चुके हो ना। अगर देखो तैयारी तुम्हारा पहले हो चुका ना, स्टेट लेवल का एग्जाम एक दो दिया तुमने बता रहा था, तो फिर पेपर आसपास ही रहेगा, सेम रहेगा, स्टेट के बारे में जी एस सारा पूछेगा, तो तुम उधर ज़्यादा फोकस करो, उधर ज़्यादा चार्ज से निकलने का। और एम टी एस भी दो घंटा पढ़ोगे, दो घंटा एम टी एस के लिए तैयारी करोगे, दो घंटा उसके लिए करोगे, तो फिर कोई कहीं दोनों जगह कहीं नहीं होगा तुम्हारा। इसलिए एक जगह चार घंटा, एक जगह आठ घंटा दो तुम, इधर या उधर। ये डी सी कॉल ले लो तुम, ठीक है। तो मनीष,
जी सर।
हाँ बताना कि तुम्हारा क्या रूटीन शेड्यूल बनाता है पढ़ने के लिए, कितना मिलता है? दो दो चार घंटा। सैटरडे संडे क्या करता है? फ्री होता है सैटरडे संडे पढ़ो दस दस घंटा बीस घंटा, उसको पूरा कर दो। तो देख लो अकाउंट्स लाइन जहाँ चेंज किया फिर तो सीधा नहीं आया, फिर गलत रूट पे तुम जा रहे हो तुम भी ना, मतलब अभी डाउट में हो कि हम ये करूँ ये वो करूँ।
सर जब तैयारी करनी है तो सर टाइम नहीं मिलता, टाइम की कमी है सर।
हाँ तो मेरे अकॉर्डिंग तो यही है कि भाई जहाँ जो काम कर रहे हो ना तुम लो, तीन महीने छुट्टी लो, घर वाले बोल दो कि ठीक है ज़्यादा खर्चा उर्चा उतना नहीं चलाना है, एक दो महीना जो कमाओगे उससे तीन महीना खर्चे चलाओ, ठीक है। और कोशिश करो और तुम लग जाओ, हम तो तुम्हारे पास में ही हैं, तो कुछ दिक्कत होगा आप तो हम सबसे मतलब जुड़े हुए हैं, कुछ भी रहे गाइड करना हम सिखाएंगे, ठीक है। नहीं अब तो मैं डेली बाबू गाइड करूंगा ना कि आज क्या पढ़ना है, डेली क्या, कल क्या पढ़ना है, सब बताऊंगा ना। उतना तुम पढ़ पढ़ के डेली रखना, फिर तीन महीना में देखना। अरिजीत मैसेज कर रहा है, अरिजीत तुम्हारा नंबर आएगा, वेट करो एक मिनट, ठीक है। तो मनीष देख लो तुम, अब कोशिश करो तुम ले लो छुट्टी ले लो, कॉन्ट्रैक्टर को बोलो तीन महीना बाद कर देना, ठीक है। या फिर तुम ऑफिस में आ, का टाइम निकालो, ऑफिस में तीन जाके दो घंटा पढ़ लिया करो।
ऑफिस वाले कहाँ पढ़ने देते हैं सर।
ऑफिस वाला पढ़ तो अगर तो फिर हाई तो चल जाएगा, डर के छोड़ना छोड़ दोगे तो फिर तो क्या फायदा हुआ, एक सौ रुपया बर्बादी किया ना एम टी एस का फॉर्म भर के, तो फिर ऐसे और फिर बुक वुक लोगे, दो घंटा दो घंटा टाइम दे रहे हो भी तो बेकार ही हो रहा है। तो बड़े पहले सोच लेना हमें क्या करना है। अगर देखो तुम ऐसा नहीं, अभी तुम अगर छोड़ भी दोगे, अभी जो टाइम निकाल के पढ़ोगे ना, मान लो इसके लिए नहीं पढ़ रहे हो, एम टी एस हवलदार के लिए नहीं पढ़ रहे हो तुम, हमको लोग पता तैयारी जब हो जाएगी तो एम टी एस हवलदार नौकरी तुम लोग ज्वाइन नहीं करोगे, सी एच एस एल या सी जी एल करोगे, तो प्रिपरेशन तुम्हारा यही होगा, मतलब एक तरह सी जी एल वाला ही चलेगा, भले एग्जाम पहले एम टी एस का हम देंगे, इसके बाद हम सी एच एस एल का देंगे, इसके बाद हम देंगे सी जी एल का एग्जाम देंगे, क्योंकि ये सी ये, ये एम टी एस वाला जो लग तो रहा कि वो जो C H S L C G L का पहले तैयारी कर चुके हैं वो तो वो वो लेके जाएंगे। तो और उन हाँ दो साल तक तैयारी कर रहे हैं, अभी हम लोग दो घंटा करके पढ़ेंगे। तो वो पटना का हालात हालात नहीं दिखाया, पटना में ना लोग मतलब सुबह छः से लेकर रात को ग्यारह बजे तक पढ़ते हैं और प्रैक्टिस सेट दनादन लगा रहा, दो ग्रुप के साथ, ग्रुप तीन चार लोगों का ग्रुप है उसमें बैठ के वो बना रहे हैं। वो ऐसे गर्मी है, पंखा हल्का फुल्का चल रहा है, चार लोग मिल गए, पसीना आ रहा है, फिर भी वो एग्जाम प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं। इस तरह का हालात रहता है। यहाँ हम लोग जैसे है ना आराम से, यहाँ तो मौसम ठीक है, ए सी लगा हुआ किसी के घर में है, एक चल रहा है, वो सब उतना कंडीशन भी नहीं रहता उनके पास में, और खुद ही बस खाना वाना खुद बना के पढ़ते हैं। तुम ना बगल में आप जो जैसे घर वाला माहौल बता रहे हो ना, तो बगल में किराया ले लो ना, हजार रुपया का कोई कमरा ले लो, <laughs> ऑफिस में, ऑफिस का बिल्डिंग में जाके रहो। हाँ ऑफिस के बिल्डिंग में ले लो, बोला हम यहीं रहेंगे, अब घर जाना ही नहीं है, घर का काम कितना घर वाले बोलेंगे, तुम्हारे बिना भी कर देंगे, घर वाले काम कर ही लेंगे। तो हार्ड वर्किंग है ना, कुछ तभी बनने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। आज आज हम बताएंगे कल क्या पढ़ना है, कल बताएंगे परसों क्या पढ़ना है, और आज हम डिस्कस कर लेंगे कि एक वीक में हमारा टारगेट क्या रहेगा, ठीक है, उस तरह से चलना, ठीक है। स्टेट लेवल की तैयारी कर रहे हो तो स्टेट का तैयारी तो तुम्हें लगता है कुछ सिमिलर है जो सिलेबस है दोनों का? सिमिलर नहीं है, थोड़ा डिफरेंट है। जी जीएस तो अलग ही हो जाता है पूरा, वो स्टेट का जीएस पूछते हैं ना, ये हमें ऑल इंडिया का पढ़ना पड़ता है। अभी कोई स्टेट का एग्जाम है तुम्हारे आसपास में जो जिसके लिए अक्टूबर में है ना, तब तुम एमटीएस पे तुम फुल टाइम दे सकते हो ना। तो तो तुम्हारा क्या शेड्यूल रहता है पढ़ने का रूटीन? ठीक है, टाइम तो बढ़िया तुम्हारे पास है दिन का, तो चलो रूटीन बनाते हैं हम लोग। जो आठ घंटे का रूटीन फिलहाल मैंने जो बनाया ना, दो तीन घंटा दो तीन घंटा इंग्लिश का, दो घंटा मैथ का, और तीन घंटा सेट प्रैक्टिस और एक घंटे का जी एस, इतना तो निकल जाएगा। ठीक, कोई नहीं, हम लोग फ्रेश से स्टार्ट करेंगे। जो देखो क्या होता था कि मैं अगर दो तीन साल तैयारी किया हूँ ना कभी कोई एग्जाम का, तो एक टाइम में एग्जाम एग्जाम ही आता है ना, सी एच एस एल का मान लो टाइम आ गया, तो हम ना स्टार्ट करते थे जीरो से, हर फिर से वो बुक उठाते थे पुराना, भले हमने दस बार पढ़ चुके हैं उसको, फिर से उठाते थे और फिर से उसको बनाते थे उस चैप्टर को, और साथ में फिर से नया सेट प्रैक्टिस उसी का लगाते थे, उसी तरह इंग्लिश पढ़ते थे। ऐसा नहीं कि हमने पढ़ा हुआ है तो ये चीज़ नहीं पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। हम तो उसी तरह हम लोग करेंगे अभी कि हम लोग शुरुआत से पढ़ेंगे। मान लो अठारह मैथ का चैप्टर है ना, अठारह चैप्टर है, हम चलो अगर एक चैप्टर को दो दिन में हम लोग ख़त्म करेंगे, ठीक है, तो अठारह दूना थर्टी सिक्स डे लगेगा एक बार में, पहले बार में। फिर दूसरा स्टार्ट करेंगे, फिर थर्टी मतलब लगेगा थर्टी सिक्स डे मान लो लगा, सेवेंटी टू डे में हमारा दो बार तो कंप्लीट हो गया। लास्ट में जो दिन रहेगा, लास्ट में एक एक दिन में रिवाइज तो करना फिर रहेगा, हमें थोड़े सारा मैथ बनाना रहेगा। और उस बीच में हम सेट प्रैक्टिस हम लोग करेंगे, पहले डेढ़ महीना करेंगे, एक दिन दिन में एक एक करके। डेढ़ महीने के बाद में ना हम लोग दिन में दो सेट पर दो सेट प्रैक्टिस करेंगे। दूसरे लोग भी अलग अलग पब्लिकेशंस के आ चुके हैं, बुक आ चुके हैं, तो अगर तुम्हारे पास ऑलरेडी जिसके पास दूसरा बुक है तो नया लेने की जरूरत नहीं, हम उससे काम चला लेंगे, ठीक है। जो अगर नया खरीदना चाहता है फिर हम लोग लेंगे, और अगर अभी कोई बुक वुक नहीं खरीदा ना तो मेरे पास पी डी एफ है, हम पी डी एफ सबको देंगे कि कौन कौन सा मैथ बनाना है, मतलब कल जो पढ़ना है ना, हम पी डी एफ अभी हम लिंक ग्रुप में शेयर कर देंगे, ये पी डी एफ है, इसको खुद से प्रैक्टिस कर लो। और प्रैक्टिस सेट का एक दो मैंने डाउनलोड किया, क्वेश्चंस भी सेट प्रैक्टिस वाला वो भी एक शेयर करेंगे, वो वाला बनाना। फिर इस पर आज की पढ़ाई में जो भी हमारे सेट प्रैक्टिस का क्वेश्चन हो या दूसरे वाला जो कोई दिक्कत किसी को भी हुआ ना, कल डिस्कस करेंगे हम लोग उसको पहले, फिर कल क्या पढ़ना है उसका फिर हम लोग बनाएंगे। चिरंजीव, हाँ बताओ भाई, आप कब से तुम तैयारी कर रहे हो? टेन डेज बहुत ज़्यादा हो गया है ना, ठीक है। तो आ, चलो तुम बुक ले लिया कि बुक लेना अभी है? ठीक, प्रैक्टिस सेट आ गया। और इंग्लिश चलो जब तक तुम लोग नहीं लेते हो ना, मैं अभी मैं भी पब्लिकेशन का मेरे पास पी डी एफ है और मैथ का भी पी डी एफ मैं कहीं से डाउनलोड कर रहा हूँ, तो डेली के लिए सब्जेक्ट वाइज रहेगा ना वो शेयर करूँगा, फिर हम मैं भी डाउनलोड करके रखूँगा क्योंकि मुझे ही बनाना है, मैं भी तो भूल गया हूँ ना, तो तुम लोग कुछ पूछोगे तो फिर मैं कहाँ से बताऊंगा, तो डेली मैं भी पढ़ूंगा, डेली डेली मैं भी प्रैक्टिस सेट लगाऊंगा तुम लोग के लिए, ठीक है। तो टाइम है ना तुम्हारे पास, दिन का आठ घंटा दस घंटा तो चाहिए कम से कम चाहिए पढ़ने के लिए आठ घंटा। चलो फ्री हो ना, तो सुबह में कितना बजे सो के उठता है? छः बजे उठता है ना, तो छः से तुम बोल रहा है एक घंटा तुम्हारे पास है, तो सुबह में एक घंटा बढ़ा लो, तुम पाँच से सात कर लो। अभी गर्मी का भी टाइम आ गया है, पाँच से सात सुबह में जो तुम्हारा दो घंटा का है ना, वो जो वोकेबलरी इंग्लिश का याद करना, क्योंकि शुरुआत में मतलब अभी स्टार्ट करने वाले के लिए वर्ड थोड़ा सा वर्ड पावर बढ़ाना बहुत जरूरी है। तो सुबह में एक घंटा तुम इंग्लिश का वोकेबलरी पढ़ लो, और सुबह में एक घंटा इंग्लिश का ग्रामर का चैप्टर दूंगा ना वो वाला, क्योंकि रूल इंग्लिश के जितने भी आएंगे ना, जो एरर्स होते हैं, नो इम्प्रूवमेंट हो गया या फिर फिल इन the blanks है या फिर कॉमन एरर है, वो सारा रूल के बेस पे रहता है। तो वो एक घंटा वो सुबह पढ़ लो तुम, एक एक दो घंटा सुबह वहाँ चला जाएगा, फिर शाम को पाँच बजे आओ, सेट प्रैक्टिस लगा के तीन घंटा फिर मैथ बना लो रात, ठीक है। वो मतलब एडजस्ट कर लेना, आठ घंटा के रखेंगे हम लोग रूटीन, बहुत जरूरी है। आठ अगर हम तुम्हारे लोग के लिए सो तुम लोग जब अपना प्रॉब्लम बता रहे हो, हम छः घंटा कर देना, तो फिर हम लोग जब एग्जाम में मार्क्स ला ही नहीं पाएंगे, निकाल ही नहीं पाएंगे, तो क्या फ़ायदा। तो अगर मान लो तुम, हम लोग क्या होगा ना कि तीन महीना बाद ना अगर सत्तर नंबर पचहत्तर नंबर सबका आ जाएगा, ठीक है, सेवेंटी सेवेंटी फाइव आ जाएगा, किसी का प्री भी हो जाएगा, लेकिन जब फाइनल सिलेक्शन में रुक जाओगे तो क्यों रुके, इसलिए रुकेंगे कि आज हम एक घंटा दो घंटा कम पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। अगर एक दो घंटा आज ज़्यादा पढ़ेंगे ना तो हमारे जब वो सत्तर नंबर की जगह अस्सी नंबर आएगा।